किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। किसान भाइयों, chane ki kheti में अगर किसान की कुछ बातों का ध्यान रखें तो चने की खेती से किसान ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी तीन बातें बताने वाला हूं जिनका पूरी तरह से ध्यान रखना है अगर आप चने की खेती करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लेना चाहते हैं। किसान भाइयों, असिंचित क्षेत्रों यानी कि कम पानी वाले क्षेत्रों में चने की खेती की जाती है, वहां पर किसान इसकी खेती से कम सिंचाई में ज़्यादा मुनाफा ले सकता है। लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जिनका ध्यान अगर किसान रखे तो वो अपने उत्पादन को भी बढ़ा सकता है और और भी ज़्यादा मुनाफा कमा सकता है। इस वीडियो को आप पूरा देखें, इसमें आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, अगर आप चने की खेती पहली बार कर रहे हैं तो चने की बुआई का समय और सही तरीका आपको मालूम होना चाहिए। चने की फसल एक ठंडे तापमान की फसल है। चने को 24 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री तापमान की आवश्यकता होती है। चने की बुआई आप 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के मध्य कर सकते हैं। यह समय चने की बुआई के लिए सबसे बेस्ट समय माना जाता है। इसके अलावा बुआई के तरीके की बात करें तो आमतौर पर चने की बुआई आप सीड ड्रिल की सहायता से कर सकते हैं। पलेवा करने के बाद भी किसान बुआई करते हैं तो आप उस हिसाब से आपके क्षेत्र में जो विधि प्रचलित है उसी से चने की बुआई करें। बुआई पर चने का उत्पादन काफ़ी ज़्यादा निर्भर करता है। अगर सही तरीके से बुआई होती है तो चने की फसल से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लिया जा सकता है। बीज उपचार की बात करें तो चने का बीज उपचार करना बेहद ज़रूरी होता है। चने का बीज उपचार आप कीटनाशक, फंगीसाइड या राइजोबियम कल्चर किसी से भी उपचारित बीजों को ज़रूर करें। अगर आप फंगीसाइड से बीजों को उपचारित कर रहे हैं तो कार्बेंडाजिम बारह प्रतिशत, मैंकोजेब तिरसठ प्रतिशत से दो ग्राम प्रति किलो के हिसाब से बीजों को ज़रूर उपचारित करें, जिससे क्या होता है कि शुरुआत में कई प्रकार की बीमारियों से फसल सुरक्षित रहती है, शुरुआत में अच्छे से अंकुरण होता है। तो आप अगर बीज उपचार करते हैं तो काफ़ी फ़ायदा आपकी फसल में देखने को मिलता है। सिंचाई प्रबंधन की बात करें तो आमतौर पर कम सिंचाई वाले क्षेत्रों में चने की खेती उपयुक्त मानी जाती है। जहां पर पानी की व्यवस्था नहीं है, सिंचाई के कम साधन हैं, वहां पर चने की खेती किसान कर काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन ले सकते हैं। अगर चने की फसल में सिंचाई प्रबंधन की बात करें तो पहली सिंचाई आप बुआई के साथ कर सकते हैं। उसके बाद दूसरी सिंचाई आप फूल आने की प्रारंभिक स्टेज यानी कि जब पौधे में थोड़ी मात्रा में फूल निकलना शुरू हो जाए, उस समय आप पहली सिंचाई कर सकते हैं। इसके अलावा आखिरी सिंचाई की बात करें तो दाना भराव जब घेटे आकर दानों का भराव शुरू हो जाए, उस समय आप चने में आखिरी सिंचाई कर सकते हैं। सिंचाई से भी चने का उत्पादन पर काफ़ी असर देखने को मिलता है। अगर चने की फसल में सही समय पर सिंचाई की जाए तो इससे क्या होता है कि फल फूल भी ज़्यादा आते हैं और हमारा उत्पादन भी ज़्यादा निकलता है। तो किसान भाइयों, अगर आप चने की खेती कर रहे हैं तो इन बातों का ध्यान ज़रूर रखें, जिससे आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा ज़रूर होगा। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें। धन्यवाद। जय किसान।